हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पवन चौधरी और इस नए वीडियो से मैं एक नई सीरीज़ आप लोगों के लिए शुरू करने जा रहा हूं और सीरीज़ है madhya pradesh ke gaurav। Madhya Pradesh में कई सारी बड़ी बड़ी शख्सियत पैदा हुई जिन्होंने भारत के कई सारे पदों के ऊपर आपको आसीन हुए, देश में विदेश में भारत का नाम रोशन किया। उनमें से कुछ शख्सियत, कुछ महत्वपूर्ण शख्सियत, कुछ इंपॉर्टेंट जो आपके व्यक्तित्व हैं उनके बारे में इस सीरीज़ के अंदर हम बात करेंगे। और इस सीरीज़ की मैं शुरुआत कर रहा हूँ madhya pradesh ke gaurav Shankar Dayal Sharma से। डॉक्टर Shankar Dayal Sharma बहुत ही साधारण से व्यक्तित्व जो मध्य प्रदेश के भोपाल में पैदा हुए और भोपाल से पैदा होकर पूरी दुनिया में अपना लोहा मनवाया और साथ ही भारत के सबसे उच्च पद, भारत के राष्ट्रपति के पद पर ऊपर आपके आसीन हुए। तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो में भारत के राष्ट्रपति रहे डॉक्टर Shankar Dayal Sharma, भारत के उपराष्ट्रपति, कई राज्यों के गवर्नर और साथ ही मध्य प्रदेश के भोपाल प्रांत के मुख्यमंत्री रहे, पहले मुख्यमंत्री रहे डॉक्टर Shankar Dayal Sharma जी के। डॉक्टर Shankar Dayal Sharma जी हैं, इनका जन्म मध्य प्रदेश के भोपाल के अंदर होता है। भोपाल उस समय प्रिंसली स्टेट था। 19 अगस्त 1918 को भोपाल के अंदर इनका जन्म होता है। शुरुआती इनकी जो शिक्षा है वो भोपाल के अंदर ही हुई, लेकिन उसके बाद भोपाल से ये शिक्षा प्राप्त करने के बाद कई सारी जगह, St. John's College है आपका आगरा के अंदर, Punjab University, Lucknow University, कई सारी यूनिवर्सिटीज़ में जाकर इन्होंने अपना जो प्रिपरेशन, अपना जो एजुकेशन है, एजुकेशन कंप्लीट किया। एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद कई सारे कॉलेजेस के अंदर एज ए प्रोफेसर के रूप में, स्पेशली ये लॉयर थे, इन्होंने एलएलबी का डिग्री भी किया था और ये काफ़ी जाने माने लॉयर हुआ करते थे प्री इंडिपेंडेंस पीरियड के अंदर। इवन आज़ादी के बाद भी उन्होंने कई सारे अलग अलग जगहों पर आपके लॉयर के रूप में जाके यहाँ पर आपको काम किया और साथ ही भारत के नवे राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने अपना जो पद है, अपना पद यहाँ पर आपको धारण किया। ठीक है, उसके पहले भारत के उपराष्ट्रपति भी रह चुके थे। उपराष्ट्रपति जो है भारत के आठवें उपराष्ट्रपति थे, साथ ही भारत के जो है नवे आपके राष्ट्रपति थे, जिन्होंने George Gilbert Swell थे उनको हराकर आपके राष्ट्रपति के पद के ऊपर आसीन हुए और साथ ही उन्होंने आपके डॉक्टर Shankar Dayal Sharma जो है वो भारत के आठवें उपराष्ट्रपति या आपके वाइस प्रेसिडेंट के रूप में भी इन्होंने यहाँ पर आपको काम किया। एक समय की बात है जब भारत जो है अंग्रेज़ों का गुलाम था, लेकिन गुलामी की बेड़ियाँ जो है 15 अगस्त 1947 को ख़त्म हो गई। लेकिन उसी समय भोपाल स्टेट जो था, भोपाल राज्य था, भोपाल राज्य आज़ाद नहीं हो पाया क्योंकि भोपाल के जो राजा हुआ करते उस समय उनका नाम था हमीदुल्ला, और वो चाहते थे कि भारत, भोपाल जो है वो भारत के अंदर शामिल ना हो, जबकि भोपाल जो है एक इंडिपेंडेंट स्टेट के रूप में, एक स्वतंत्र राज्य के रूप में यहाँ पर आपको स्थापित हो। लेकिन जिस राज्य में भोपाल में आपके Shankar Dayal Sharma जैसे व्यक्तित्व हैं उनके होते हुए शायद ये पॉसिबल नहीं था और डॉक्टर Shankar Dayal Sharma ने उस आंदोलन के, उसके खिलाफ, आपके उनके भारत के अंदर शामिल न होने के खिलाफ एक बड़ा आंदोलन वहाँ पर आपको लॉन्च किया और उस आंदोलन को विलीनीकरण आंदोलन कहा जाता है। विलीनीकरण आंदोलन या आप उसको बोल सकते हैं कि मर्जर आंदोलन कहा जाता है, जिसमें वो चाहते थे कि भोपाल जो है यूनियन ऑफ इंडिया के अंदर, भारत संघ के अंदर यहाँ पर आपको शामिल हो।
अल्टीमेटली उन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की उसके लिए, कई सारे एरियाज़ में, सीहोर में, रायसेन में, जगह जगह उन्होंने मार्च निकाले और अल्टीमेटली जो है भोपाल को राजा जो थे वो तैयार हुए और तैयार होकर उन्होंने भारत के अंदर उसका मर्जर है, मर्जर के ऊपर यहाँ पर आपको साइन कर दिया। उसके बाद Dr. Shankar Dayal Sharma जो है भोपाल के मुख्यमंत्री बने उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक। उसके बाद जब मध्य प्रदेश बना, मध्य प्रदेश का एकीकरण हुआ आफ्टर द रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन, और उसके बाद मध्य प्रदेश प्रांत के अंदर लंबे समय तक उन्नीस सौ छप्पन से लेकर नाइनटीन सिक्सटी सेवन तक मध्य प्रदेश में अलग अलग पदों पर अलग अलग आपके डिपार्टमेंट्स हैं उनके अंदर आपका मंत्री पद भी उन्होंने यहाँ पर आपका संभाला था। उसके बाद Dr. Shankar Dayal Sharma जो हैं वो कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे, सेवनटीन सेवेंटी टू से लेकर सेवनटीन सेवेंटी फोर तक कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे और साथ ही उन्होंने आपके केंद्र सरकार के अंदर कई सारी जो मिनिस्ट्रीज़ हैं, specially union ministry for communication या जिसको हम संचार मंत्रालय कहते हैं, तो संचार मंत्रालय भी उन्होंने आपका संभाला था। सबसे बड़ी उनके साथ में उपलब्धि है कि आपको जैसे मैंने शुरू में बताया कि ये एक लॉयर थे और उस समय पे इंटरनेशनल जो बार एसोसिएशन था, अंतर्राष्ट्रीय बार एसोसिएशन था, उनने उन Dr. Shankar Dayal Sharma को living legend of the law award of the recognition करके एक अवार्ड वहाँ पर आपको दिया। मतलब एक तरह से लिविंग लेजेंड के लॉ के रूप में या कानून के जो है बड़े कानूनविद के रूप में इनको उन्होंने एक्सेप्ट किया और इनकी जो थ्योरीज थी कानूनविद के रूप में या इसके अंदर, तो वो कानूनविद के अंदर जो थ्योरी थी वो थ्योरी इनकी बड़ी यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट थी और उसको लेके उनको इंटरनेशनल लेवल पर कई सारे बड़े सम्मान Dr. Shankar Dayal Sharma को यहाँ पर आपको दिए गए। खैर डॉक्टर शर्मा जो है शुरू से कांग्रेस से जुड़े रहे जुड़े रहे। जब कांग्रेस का आपके कई सारे अलग अलग आंदोलन चले तो उन्नीस सौ चालीस के दशक में कांग्रेस के साथ में जुड़े और भारत का सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट हो या महात्मा गांधी की भोपाल और मध्य प्रदेश के अंदर यात्राएँ हो, सभी यात्राओं के अंदर Dr. Shankar Dayal Sharma शामिल हुए। और नवाब, भोपाल के जो नवाब थे, नवाब हमीदुल्ला, तो उनसे उन्होंने रिक्वेस्ट करके, उनसे उनके खिलाफ आंदोलन लॉन्च करके उन्होंने भारत को जो है, भारत जो भोपाल स्टेट है उसको भारत के अंदर यहाँ पर आपको शामिल किया और उसके लिए उनको आठ महीने तक जेल के अंदर भी जाना पड़ा, लेकिन आठ महीने जेल में रहे, लेकिन आंदोलन जो है उनके नाम से वहाँ पर आपको चलता रहा। खैर जब भोपाल भारत के अंदर आपको शामिल हुआ और वो तारीख थी आपकी तीस अप्रैल उन्नीस सौ उनपचास को, जब इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन विलय पत्र के ऊपर भोपाल की सरकार ने, भोपाल के राजा जो है उन्होंने साइन किया और एक जून उन्नीस सौ उनपचास, फर्स्ट ऑफ जून नाइनटीन फोर्टी नाइन को भोपाल जो है भारत के अंदर यहाँ पर आपको शामिल हो जाता है। और उसके कुछ टाइम बाद Shankar Dayal Sharma को भी रिहा कर दिया जाता है। बावन में पहला चुनाव होता है और पहले चुनाव में आपके Shankar Dayal Sharma जो है वो जीत के आते हैं और उस समय पे थर्टी फोर ईयर की एज में, चौंतीस साल की उम्र में वो भोपाल के मुख्यमंत्री बने। उस समय पे भारत के सबसे यंगेस्ट, सबसे जवान मुख्यमंत्री के रूप में आपको शुमार थे और कई समय तक उनका रिकॉर्ड जो है वो रिकॉर्ड यहाँ पर आपका मेंटेन रहा। ठीक है, उसके बाद कई सारे राज्यों के गवर्नर रहे, जैसा मैंने आपको बताया, कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे, आपके कम्युनिकेशन मिनिस्टर रहे, लोकसभा जो भोपाल की सीट थी इकहत्तर और अस्सी दो बार वहाँ से सेलेक्ट हुए, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, पंजाब के मुख्यमंत्री रहे। जब ये पंजाब के मुख्यमंत्री हुआ करते थे तो उस समय पे इनके जो बेटी और दामाद है उनके ऊपर कुछ मिलिटेंट्स ने हमला किया और मिलिटेंट ने हमला करके इनके बेटी और दामाद की यहाँ पर आपको हत्या कर दी। और उसके बाद उन्होंने कई सारे अलग-अलग राज्यों में यहाँ पर आपको काम किया, लेकिन सबसे बड़ी जो इसको बोलते हैं कि सबसे बड़ा उनके सामने एक धर्म संकट आया जब वो भारत के राष्ट्रपति थे और इनकी बेटी और दामाद के हत्यारे थे। उन हत्यारों का जो मर्सी पिटीशन था या जो आप बोल सकते हो कि दया याचिका था, वो Shankar Dayal Sharma के सामने आई। अब उसको एक्सेप्ट भी नहीं कर सकते, रिजेक्ट भी नहीं कर सकते थे। अगर एक्सेप्ट करते तो लोग बोलते कि इन्होंने अपने बेटी और दामाद के हत्यारों से बदला लिया, तो वो एक बड़ा इशू उस समय क्रिएट हुआ था। बट Shankar Dayal Sharma ने उसके ऊपर कोई डिसीजन वहाँ पर आपको नहीं लिया। कई सारे अलग-अलग राज्यों के मुख्यमंत्री रहे और उसके कई सारे राज्यों के गवर्नर रहे और उसके बाद भारत के जो है उपराष्ट्रपति के पद के ऊपर यहाँ पर आपको आसीन होते हैं। आठवें उपराष्ट्रपति बने 1986 में और उसके बाद भारत के राष्ट्रपति जो भारत के नवे राष्ट्रपति बने। कई सारी किताबें उन्होंने लिखी, लेकिन एक सबसे इंपॉर्टेंट उसकी किता-, उनकी जो किताब थी, एक पोएम थी, वो कुरान के ऊपर लेकर थी, जहाँ पर आपको हिंदू मुस्लिम जो यूनिटी है या हिंदू मुसलमान जो एकता है उसके ले उसको लेकर बड़े लेवल पे उन्होंने काम किया। और उसी के साथ में उन्होंने कई सारी जो बुक्स हैं या उसके बाद कई सारे जो एक सबसे इंपॉर्टेंट कुरान के ऊपर एक किताब है, वो किताब उन्होंने लिखी, एक पोएम वहाँ पर आपको लिखी थी। तो Shankar Dayal Sharma बड़े साधारण व्यक्तित्व, ऐसे व्यक्तित्व जिन्होंने भोपाल को मध्य प्रदेश की राजधानी बनाने में एक अहम रोल निभाया और जब तक भी पद पर है बहुत ही साधारण तरीके से उन्होंने अपने पद को यहाँ पर आपको गरिमा गरिमामय तरीके से उन्होंने यहाँ पर आपको उसका निर्वहन किया। और Shankar Dayal Sharma जी की जो डेथ है 26 दिसंबर 1999 को हार्ट अटैक से हो जाती है और इनको दिल्ली के अंदर कर्मभूमि जो है इनका स्थान बना हुआ है जहाँ पर इनका अंतिम संस्कार किया गया था, तो वहाँ पर उनकी एक, एक उनका एक समाधि स्थल है दिल्ली के अंदर आपको स्टैब्लिश किया गया है। तो Shankar Dayal Sharma हमारे पहले व्यक्तित्व थे। I hope ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। उसी के साथ में कई सारे मेरे कोर्स अनअकैडमी पे चल रहे हैं। Sprint course for MPPSC prelims unit 2 के लिए, आपका complete course on the FLT series twenty fifth of July के लिए, जहाँ पर कुछ एमसीक्यूज़ मैं डिस्कस करता हूँ। उसी के साथ में तारणहार कोर्स है जहाँ पर पूरा एमपीजी के यूनिट 1 3 5 सब कुछ मैं कंप्लीट कर रहा हूँ। उसके साथ कई सारे मेंस के कोर्सेज चल रहे हैं। अनअकैडमी पर प्लस के लिए आप मेरा जो कोड है पवन लाइव ये यूज़ कर सकते हैं और ये कोड अगर आप यूज़ करेंगे तो 10% डिस्काउंट आपको प्लस क्लासेस के ऊपर आपको मिल जाएगा। उसके अलावा और भी कई सारे जो है वो ऑफर्स चल रहे हैं। एक साल के सब्सक्रिप्शन पे आपको 2 महीने का सब्सक्रिप्शन जो है वो फ्री मिलने वाला है। उसके साथ में कई सारे सीरीज़ जो हैं, Unacademy scholarship test, Unacademy T twenty series, weekly mock mock test series, M P G के ब्रह्मास्त्र सीरीज़, 40 डे का रिविजन बैच, 8 महीने फाउंडेशन बैच, कई सारे कोर्सेज जो हैं अनअकैडमी पे चल रहे हैं। तो अभी जाके आप सब्सक्राइब करो, पवन लाइव जो कोड है उसको यूज़ करना मत भूलिएगा। Thank you.